सभी के किचन और घर में कोई ना कोई दिक्कतें तो आती ही हैं, तो इन समस्या का समाधान लेकर मैं आई हूँ बहुत ही useful kitchen tips and hacks लेके, जो आपको बहुत पसंद भी आते हैं और आपका बहुत काम भी आते हैं। Hello everyone and welcome back to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। जैसे कि अभी शादी ब्याह का सीज़न है और हम खूब अच्छे से तैयार होते हैं, तो जब हम तैयार होते हैं ना तो साथ ही में हम देखिए मांग टीका भी पहनते हैं। तो जब हम मांग टीका को पहनते हैं तो आप देखिए होंगे ये कुछ इस तरह से लुढ़कते रहता है, यानी कि एक जगह में फिक्स नहीं होता है। तो इस वजह से हमें ना बहुत ही इरीटेट होता है। तो इसके लिए एक छोटा सा ट्रिक लेके आ चुकी हूँ। आपको लेना है डबल टेप, ठीक है। डबल टेप को एक छोटा सा टुकड़ों में आपको कट कर लेना है। फिर आपको क्या करना है, देखिए इस जगह में इस तरह से आपको टेप को चिपका देना है। तो इस तरह से जब आप टेप को चिपकाएंगे ना, फिर आप देखेंगे ये जो टीका आप वेयर करेंगे ना, ये बिल्कुल भी इधर उधर नहीं लुढ़केगा। चलिए मैं आपको इसका प्रूफ दिखाती हूँ। इस तरह से मैं हाथों में इसको लगा दी हूँ और हाथ को मैं हिला के भी दिखा रही हूँ। देखिए ये बिल्कुल भी नहीं लुढ़क रहा है, यानी कि एक ही जगह में ये फिक्स है। तो इस तरह से इस टिप का बेनिफिट उठा के आप अपने जब मांग टीका को वेयर करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और साथ ही में जो इरिटेट फील होता था ना वो बिल्कुल भी नहीं होगा। बहुत ही यूज़फुल टिप है, आप ज़रूर से ट्राई कीजिए, ठीक है। तो चलिए आप देख लेते हैं अगला यूज़फुल टिप। अक्सर जब हम लहसुन को कूटते हैं तो आप देखे होंगे कूटते टाइम लहसुन जो है ना इस तरह से उछल के बाहर निकल के आ जाती है। तो इस कारण आधा लहसुन जो है ना वो नीचे में गिर जाती है, तो हमें बहुत दिक्कत भी होती है। तो इसके लिए एक छोटा सा ट्रिक आपके साथ शेयर करना चाहूँगी। तो जब भी आप ओखली में लहसुन को कूटे तो उस टाइम ना आधा चम्मच नमक इसमें ऐड किया कीजिए, ठीक है। तो फिर सब्जी में जब आप नमक डालेंगे ना तो एडजस्ट कर लीजिएगा, लेकिन लहसुन कूटते टाइम इस तरह से नमक आप एक बार डाल के देखिएगा। फिर आप इस तरह से जब लहसुन को कूटेंगे ना तो देखेंगे एक भी लहसुन उछल के बाहर नहीं निकल के आएगी। ये बहुत ही यूज़फुल टिप है और आजमाया हुआ ट्रिक है, क्योंकि जब भी मैं इस तरह से ओखली में लहसुन को कूटती हूँ तो इस तरह से कूटती हूँ। I hope कि ये टिप भी आपका बहुत ही काम आएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला यूज़फुल टिप। तो मेरा जो अगला यूज़फुल टिप है वो है इस तरीके का किचन टॉवेल को लेकर के। हम सभी लोग किचन में बहुत सारे किचन टॉवेल का यूज़ करते हैं, एक गीला रह गया या तो फिर सरफेस को क्लीन करने के लिए। तो इस तरह से जब हम किचन टॉवेल का यूज़ तो करते हैं, लेकिन इसको रखने का बड़ा ही दिक्कत आती है। किचन प्लेटफॉर्म में जब इसको खुले में रखते हैं तो क्या है ना, छिपकली या तो फिर कीड़ा वगैरह इसमें मुँह डालती है, जो बहुत अनहाइजीनिक भी है और हमें बहुत घिन भी आती है। तो इसके लिए एक छोटा सा उपाय लेकर आ चुकी हूँ। आपको लेना है डबल टेप और क्लोथ क्लिप। अब डबल टेप को मैंने छोट छोटे से एक टुकड़ों में कट किया है और इस तरह से क्लोथ क्लिप में हमें डबल टेप को लगा देना है, ठीक है। अब हम इसको लगाएंगे किचन कैबिनेट में। तो देखिए किचन कैबिनेट का जो डोर है ना, वहाँ पर देखिए इस तरह से हमें क्लोथ क्लिप को अच्छे से फिक्स कर देना है, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह से जब आप क्लोथ क्लिप को चिपकाएंगे ना तो ये बहुत ही अच्छा एक हैंगिंग ऑर्गेनाइज़र बन के तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो इसी में इस तरह से आप किचन टॉवल को मतलब हैंग करके रखें। इससे कि आप देखेंगे एक ही साथ में बहुत सारे किचन टॉवल को रख पाएंगे। और बहुत अच्छी बात ये है, ये देखिए कवर होके रहेगा, यानी कि खुले में नहीं रहेगा। इससे कि कीड़ा वगैरह बिल्कुल भी मुंह नहीं डाल पाएगी, ऑर्गेनाइज रहेगा और साथ ही में आपको लेने में बहुत आसान रहेगा। और जब आप ले के यूज़ करने के बाद फिर इस, इसको इस तरह से हैंग करके रख सकते हैं। कैसी लगी ये वाली आइडिया मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला यूज़फुल टिप। तो फ्रेंड्स देखिए, जब हम रोटियां बनाते हैं, रोटियां बनाने के बाद जो हमारे तवा है ना वो बहुत ही गर्म रहता है। अब इस गर्म तवा का यूज़ हमें लेना चाहिए। तो देखिए इसका यूज़ हम किस तरह से ले सकते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, जब हम मिक्सी जार को धोते हैं, धोने के बाद इसका जो अंदर साइड है ना ये जल्दी नहीं सूखता है। अब सूखता नहीं, हम इसको ऐसे ही रख देते हैं, जिस वजह से क्या है ना, आप देख रहे हैं अंदर में जो ब्लेड है उसमें जंग आ जाती है, है ना, और ब्लेड ख़राब हो जाती है। तो इसके लिए सबसे पहले आप एक सूखी हुई कपड़े से पोंछ लीजिए। फिर उसके बाद देखिए अभी भी ये गीला है। अब इसको ड्राई करने के लिए आपको क्या करना है, इस गर्म तवा में इस तरह से उल्टा करके रख देना है। अब जब उल्टा करके इस तरह से मिक्सी जार को रखेंगे तो आप देखेंगे इसका गर्माहट से इसका अंदर वाली पोर्शन बहुत ही जल्दी सूख जाएगा। बहुत ही यूजफुल टिप है, आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और मेरा अगला यूज़फुल टिप है, अक्सर कई बार ऐसा होता है हम कपड़े को प्रेस कर रहे हैं और कपड़े का कलर जो है ना वो छूट रहा है। अब कपड़े का कलर जब छूटता है ना तो इस तरह से प्रेस में लग जाता है। प्रेस में लगने के बाद क्या है ना, प्रेस बहुत गंदा हो जाता है। नेक्स्ट टाइम इस प्रेस का यूज़ हम नहीं ले पाते हैं। और देखिए प्रेस को हम पानी से क्लीन नहीं कर पाएंगे क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक चीज़ को हम पानी से नहीं क्लीन कर पाते हैं, थोड़ा सा हमें डर लगता है। तो इसको क्लीन करने का एक छोटा सा उपाय लेकर आ चुकी हूँ। आपको लेना है टैबलेट। टैबलेट आप कोई सा भी ले सकते हैं। और फिर आपको क्या करना है, स्विच ऑन करके यानी कि गर्म स्थिति में ही आपको इस तरह से प्रेस को क्लीन कर लेना है। तो बस इसी तरह से सिंपली देखिए जैसे मैं वीडियो में दिखा रही हूँ, टैबलेट को इस तरह से रब करते जाना है। और जैसे ही आप इस तरह से टैबलेट को रब करेंगे फिर आप देखेंगे प्रेस जो है ना वो क्लीन हो जाएगा। आप देख ही सकते हैं कितना बढ़िया तरीके से प्रेस क्लीन हो रहा है। लेकिन हाँ, थोड़ा सा ध्यान से कीजिएगा, टैबलेट जब आधा हो जाएगा ना तो फिर दोबारा से और एक टैबलेट ले लीजिएगा, नहीं तो हाथ जल सकता है। तो फिर उसके बाद जब प्रेस क्लीन हो जाएगा ना तो गीले कपड़े से इस तरह से प्रेस को आप हल्के हाथों से वाइप कर लीजिएगा। फिर आप देखेंगे आपका प्रेस जो है ना वो पहले के जैसा हो जाएगा। बहुत ही यूज़फुल टिप है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अगला यूज़फुल टिप। तो फ्रेंड्स देखिए, कई लोग ऐसा होता है ना कि रोटियां तो बनाते हैं लेकिन नरम और फूली फूली रोटियां नहीं बना पाते हैं। तो इसके लिए मैं आपको कुछ टिप बताऊंगी। जब आप रोटी के लिए आटा को गूंदेंगे तो गुनगुना पानी से गूंदेंगे। गुनगुना पानी से गूंदने से आटा को ज़्यादा मसलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और गुनगुना पानी से आटा गूंदने से गैस एसिडिटी का प्रॉब्लम भी नहीं होती है। अब नेक्स्ट टिप जो है ना, देखिए सूखा आटा जिसके थ्रू आप रोटियां को बेलते हैं उस आटा को इस तरह से ड्राई रोस्ट करना है आपको, ठीक है। इसमें पानी वगैरह बिल्कुल भी नहीं जाएगा। इसको सूखा इस तरह से कढ़ाई या तवा में ड्राई रोस्ट कर लीजिए।
और आप चाहें तो इस तरह से एक ही साथ में बहुत सारा आटा को ड्राई रोस्ट करके एक डिब्बों में भर के रख सकते हैं और रोटी बेलते टाइम इसी आटा का यूज़ लेके आप रोटी बेल सकते हैं। और इस ट्रिक को फॉलो करने से आप देखेंगे एक तो रोटी बहुत जल्दी यानी कि फटाफट से बेल जाएगा। कई बार ऐसा होता है ना कि बेलन में रोटी जो है ना वो चिपकने लगता है, तो इस तरह का प्रॉब्लम भी नहीं होगा और रोटी बहुत नरम और फुला फुला बनेगा। और रोटी बेलते टाइम आप कोशिश कीजिएगा कि रोटी को चारों ओर बराबर से बेले, है ना। तो चलिए मैं आपको रोटी सेक के भी दिखाती हूँ। और यकीन मानिए फ्रेंड्स, इस तरह से रोटी अगर आप बनाएंगे ना तो आपका बनाया हुआ रोटी घर में सब लोग बहुत ही पसंद करेंगे। और इस तरह से बनाया हुआ रोटी अगर आप खाएंगे ना तो गैस, एसिडिटी वगैरह बिल्कुल भी नहीं होगा। ये बहुत ही यूज़फुल टिप है। तो देखिए फ्रेंड्स किस तरह से रोटी फूल रहा है। अब मैं आपको दिखाती हूँ कि रोटी किस तरह से, देखिए कितना सॉफ्ट और नरम बना है। और इस तरह से रोटियां बनाने से आप चाहे तो बिगिनर क्यों ना हो तो भी आप इस तरह बहुत ही सॉफ्ट और फुला फुला रोटी बना पाओगे। तो देखिए फ्रेंड्स, रोटी तो हम बनाते हैं, रोटी बनाने के बाद हम चकला बेलन को कुछ इस तरह से धुल के सिंपल ही रख देते हैं। तो इससे क्या होता है, जब हम नेक्स्ट टाइम रोटी बनाते हैं ना तो दिक्कत भी आती है और साथ ही में कई बार ऐसा भी होता है कि इसमें फफूंद आता है, क्योंकि लकड़ी का चीज़ में बहुत ज़्यादा फफूंद सा आना लगता है। तो इसके लिए सबसे पहले आप चकला बेलन को अच्छे से ड्राई कर लीजिए और ड्राई करने के बाद दो चार बूंद ऑयल इसमें डाल दीजिए और ऑयल को अच्छे से चकला बेलन में आप लगा दीजिए। फिर उसके बाद कॉटन के कपड़े से ऑयल को हल्के हाथों से इस तरह से वाइप कर लीजिए, यानी कि थोड़ा सा पोंछ लीजिए। फिर इस तरह से अगर आप चकला बेलन को रखेंगे ना तो आप देखेंगे चकला बेलन में बिल्कुल भी फफूंद वगैरह नहीं आएगा। और साथ ही में नेक्स्ट टाइम जब आप रोटियां बनाएंगे ना तो बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगा, यानी कि बेलन वगैरह जो चिपक जाता है ना रोटी बनाते टाइम, इस तरह का प्रॉब्लम तो बिल्कुल भी नहीं होगा। उम्मीद करती हूँ कि ये वाला टिप भी आपको बहुत ही पसंद आया है। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो मैं यहीं पे एंड कर रही हूँ। I hope आप सभी को आज का वीडियो यूजफुल लगा है। वीडियो यूजफुल लगने पे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, एक लाइक करके मुझे मोटिवेट कीजिएगा। चैनल पे न्यू यानी कि पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Bye friends and thanks for watching.